सिंह राशि कालपुरुष की पांचवी राशि है। सिंह राशि के स्वामी सूर्य है। सूर्य ये ग्रहों में राजा माने जाते हैं। ज्योतिष में सूर्य जातक की आत्मा का कारक इसे कहते हैं। सिंह राशि अग्नि तत्व स्थिर राशि है। सिंह जातक नाम के अनुसार शेर जैसा व्यवहार करने वाले और प्रवृत्ति भी वैसी होती है। ये जहां रहते हैं वहां का अधिकार चाहते हैं। ऐसे व्यक्ति सिंह की तरह गुर्राते पहले हैं और सोचते बाद में हैं। आमतौर पर एग्रेसिव और एक्टिव होते हैं, स्वतंत्र विचारों वाले होते हैं, सिद्धांत और अनुशासन से कार्य करना आमतौर पर पसंद करते हैं। ये हमेशा परिवर्तनशील जीवन की चाह रखते हैं। शीघ्र जोश में आ जाना, बदला लेना, ये इनके मूल गुण हैं। ये अपने कार्यों से कुछ लोगों को तो प्रसन्न कर लेते हैं, लेकिन बहुतों को नाराज भी कर देते हैं। लेकिन जिसकी परवाह ये करते नहीं है। इनका सबसे बड़ा गुण और अवगुण भी यही है, वह है महत्वाकांक्षा। ऊंचा सोचते हैं, परंतु कई बार छोटी-छोटी बातों में ही उलझ करके रह जाते हैं। ईगो का प्रॉब्लम ज्यादा होता है इनको। गोचरी स्थिति क्या है? सिंह जातकों के लिए गुरु वर्ष के प्रारंभ से लेकर के 22 अप्रैल तक अष्टम भाव में रहेंगे। 22 अप्रैल से वर्ष के अंत तक भाग्य भाव में आ जाएंगे। शनि 17 जनवरी से पूरे वर्ष कुंभ राशि में सप्तम भाव पर सिंह जातकों के लिए रहेंगे और राहु वर्ष के प्रारंभ से लेकर के 28 नवंबर तक भाग्य स्थान पर सुशोभित होंगे। केतु वर्ष के प्रारंभ से लेकर के 28 नवंबर तक पराक्रम में विद्यमान रहेंगे। अब देखते हैं क्या परिणाम मिलेंगे। सिंह जातकों के लिए वर्ष की शुरुआत संघर्ष वाली रहेगी। वर्ष के प्रारंभ से 22 अप्रैल तक अष्टम में गुरु और पंचम में शनि, साथ में नवम भाव पर राहु, ये आपकी परीक्षा के लिए ही बैठे हैं। इस अंतराल में किसी वाद विवाद के चलते खुद के लिए समस्या खड़ी कर सकते हैं। व्यापार में सोच समझ करके निर्णय ले, अधिक लाभ प्राप्त करने का लालच छोड़े और जो प्राप्त है वही पर्याप्त है, इसी नीति पर इस अंतराल में चले। साझेदारी में भी मनमुटाव हो सकता है। नौकरी कर रहे हैं तब इसे बचा पाना आपकी प्राथमिकता होनी चाहिए। जीवन साथी के साथ मतभिन्नता बढ़ रही है। आप किसी कार्य के चलते घर से दूर जा सकते हैं। आर्थिक अस्थिरता से परेशान रहेंगे। दिया गया ऋण खतरे में पड़ सकता है। साथ ही कोई प्राकृतिक या कृत्रिम नुकसान भी इस अंतराल में संभव है। अष्टम में गुरु, भाग्य में राहु, स्वास्थ्य संबंधी परेशानी भी बरकरार रखेगा।
विशेष रूप से कोई नसों में, नर्व्स में दुर्बलता रह सकती है, जिससे शरीर में कोई बड़ा बदलाव आ सकता है। साथ ही वायु रोग, जुकाम, खांसी आदि आपको वर्ष भर परेशान करते रहेंगे और इन बीमारियों से आपके खर्चों में भी बढ़ोतरी हो रही है। 22 अप्रैल से स्थिति में कुछ सुधार होगा। गुरु भाग्य में आ जाएंगे, इससे मेहनत के अनुसार सभी कार्यों में सफलता आपको मिलेगी। साथ ही यदि कोई लोन आप लेना चाह रहे हैं तो वो भी आपको मिल जाएगा, उसमें भी सफलता मिलेगी। कोई बकाया कर चुकाना है उसमें भी आप सफल होंगे। कोर्ट कचहरी में कोई मामला चल रहा है तो उसका फैसला इस समय आपके पक्ष में आने के योग बन रहे हैं। घर परिवार में लोग आपकी बातों को समर्थन देते हुए दिखलाई देंगे। आपकी कई नीतियां लोगों को प्रभावित करेगी। व्यापारी वर्ग विदेशी स्रोतों से जबरदस्त लाभ प्राप्त कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा फायदा इस समय बिजनेस में होगा आपको। बिजनेस के सिलसिले में यात्रा पर जाने का अवसर मिलेगा, यात्रा सफल सिद्ध होगी। यदि किसी मल्टीनेशनल कंपनी में काम कर रहे हैं तो आपके लिए समय बेहतरीन है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाले जातकों को भाग्य का साथ मिलेगा। कार्यक्षेत्र में आपकी कार्य कुशलता बढ़ेगी। वरिष्ठ अधिकारियों के बीच अपनी छवि को बेहतर बनाने में भी सफल रहेंगे, जिससे हर काम में बढ़ चढ़कर आपका सहयोग करेंगे। सरकारी क्षेत्र में भी फायदा हो रहा है। सरकारी नौकरी करने वाले जातकों की उन्नति के योग बन रहे हैं, प्रगति के, पदोन्नति के योग बन रहे हैं। केतु भी आपके पक्ष में है पूरे वर्ष, जो आपके पराक्रम क्षमता को बढ़ाएगा। अविवाहितों के लिए बैंड बाजा बारात का इंतजाम करना होगा। आमदनी बढ़ रही है, स्वास्थ्य के लिए समय बढ़िया है, मान सम्मान प्राप्त हो रहा है, लेकिन फिर भी शनि ये सप्तम भाव में है, ये सतर्कता बरतने की जरूरत है, अन्यथा ससुराल पक्ष के लोगों से आपको समस्या हो सकती है। जीवन साथी का सहयोग कम होगा। आर्थिक पक्ष की स्थितियां डावाडोल रह सकती है, साथ ही निर्णय क्षमता में भी कमी आएगी। शत्रु सक्रिय रहेंगे, लेकिन आप उन पर दबाव बनाने में सफल होंगे। छात्रों के लिए समय अच्छा है। जो छात्र किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन्हें शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। विदेश यात्रा पर जाने का जो चाह रहे हैं उन्हें भी अवसर मिलेगा। खर्च में वृद्धि हो रही है। अधिक मेहनत के बाद कार्यक्षेत्र पर पदोन्नति मिल सकती है। किसी प्रॉपर्टी को बेच करके धन लाभ प्राप्त हो सकता है। हालांकि मानसिक तनाव में भी वृद्धि होगी, घरेलू खर्च में वृद्धि हो रही है। कुल मिलाकर कहें तो ये साल आपके स्वास्थ्य के लिहाज से अच्छा नहीं है। राहु और शनि जीवन साथी के स्वास्थ्य संबंधी परेशानी देगा। कार्यक्षेत्र में उतार चढ़ाव देखने को मिलेंगे। खुद को मानसिक तौर पर अशांत न बनाएं।
गोचरीय ग्रहों के आधार पर शनि और राहु पूरे वर्ष सिंह जातकों के लिए सरदर्द का कारण बनेंगे। गुरु 22 अप्रैल तक प्रतिकूल रहेंगे। प्रतिकूलता को कम करने के लिए सिंह जातकों ने माणिक और पन्ना ये दो रत्न आप धारण कर सकते हैं। अगर एग्रेसिवनेस पहले से है तो मानिक न पहने, अन्यथा आप मानिक और पन्ना दोनों धारण कर सकते हैं। सूर्य को प्रतिदिन अर्घ दे, अच्छा रहेगा। प्रति रविवार के दिन आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ तीन बार करें। अगर तीन बार संभव नहीं है तो एक ही बार करें। श्रृंगार की सामग्री देवी को अर्पित करें। घर में यदि व्यर्थ का लोहा कहीं पड़ा हो तो उसे तत्काल निकाल दे, क्योंकि ये सब शनि से प्रभावित होते हैं। मंदिर में भगवान की पोशाक दान करें, माँ काली की आराधना करें, इससे राहु केतु शांत होते हैं। लक्ष्मी नारायण भगवान के मंदिर में पीले हार और प्रसाद प्रति गुरुवार को अर्पित करें और इस वर्ष पीला और भूरा रंग पहनने से बचें तो अच्छा रहेगा।
पिछले 20 वर्षों से अपने ज्ञान से हजारों दर्शकों का मार्गदर्शन और समस्या निराकरण करने वाले आपके अपने पंडित सुदर्शन शर्मा शास्त्री जी से आप व्यक्तिगत समाधान पा सकते हैं। कंप्यूटर कुंडली, ज्योतिष मार्गदर्शन, वास्तु विजिट, रत्न उपरत्न, श्रीमद् भागवत कथा के लिए संपर्क करें। पंडित सुदर्शन ओम प्रकाश शर्मा, ओम ज्योतिष कार्यालय, न्यू राधा किशन प्लॉट, महसूल भवन के पास, अकोला। फोन नंबर शून्य सात दो चार दो चार चार शून्य सात दो दो। मोबाइल नंबर नौ चार दो दो आठ छः शून्य तीन एक एक, नौ आठ दो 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 सात सात छः पाँच। जो दर्शक व्यक्तिगत नहीं मिल सकते वे वेबसाइट के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। वेब एड्रेस है W W W dot Pandit Sudarshan dot com.